हेलो भाई वेलकम टू गौरव का टेक आज आए हुए हम 36 टोईटा जो की फईदाबाद आपकी ब्रांच है इसकी दो ब्रांच और है मोती नगर और आपका पलवल में 36 टोईटा और मैं तो कौंगा आप आप शोरूम पे विजिट करें हैं आप यहां पर हम गाड़ी देखन आपको इतना अच्छा लगएगा आप महसूस ही नहीं कर पाएंगे ऐसा लगएगा जैसे घर के लोगों से बात कर रहे हैं बहुत ही अच्छा बेव है यहां के लोगों का तो अब सुरू करते हैं गाड़ी के बारे में तो बाई जैसा कि आपको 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 यह वी एक् आपको फैदाबाद पड़ता और स्टार्टिंग करें इसमें हमें कंपनी ऑफर क्या क्या कर दिये तो इसमें हमें कुछ इस तरह के हाई लोजन हैड्लम्स देखने के लिए मिल जाते हैं प्रोजक्टर में यह लोगीम के लिए हाई बीम के लिए हैं और यहां साइड हम इसमें दो पार्किंग सेंसर मिलेंगे फ्रंट पार्किंग सेंसर और फॉग लेंप आपको नीचे लोवर ग्रिल में यहां देखने के लिए मिलेगा इसकी अपर ग्रिल की बात करें तो कुछ मैट सौरी ग्लोसी फिनिश में और बीच में टोटा का लोगो देखने के लिए आपको और उसी के चारों तरफ आपको बीटिंग देखने लिए मिलेगी जो की चारों तरफ गरिल के नीचे क्रोम में हैं वहीं लोगर गरिल आपको में देखने हमेड ब्लैक पिनिश में और बीच में नमबर प्लेट की जग़ा तो टोटल फ्ररंट आप इसका चेक आउट कर सकते हैं और हमें जो इसके हैड्लम्स मिलेंगे ये ओटो हैड्लम्स मिलते हैं ठीक है तो वहीं आप साइड प्रोफाइल की बात करें तो कुछ इस तरह के आपको ORBM देखने के लिए मिलेंगे विद इंडिकेटर जो की ऑटो अर्जेस्टेबल और रियक्टेबल आपको मिलते हैं एक क्रोम बीडिंग मिलेगी जो की फ्रेंट कॉर्टर ग्लास से लास्ट कॉर्टर ग्लास तक जा रही है पूरे पे क्रोम बीडिंग और यह जो आप क हाई कि जैसा मैंना आपको बतात रियर ब्रेक सामें इसके ड्रम ब्रेक में एक है कि वहाई यह टियल नैंब्स की बात करें तो कुछ के टो से होगने के का में कुछ पार्ट टेल लेंप का आपको बूट गेट पे भी देखने के लिए मिलेगा यहां नीचे इंडिकेटर प्लेस क्या हुआ है यह आपका बेक लाइट वहीं 2.4 लीटर में यह इंजन है तो इसकी ब्रैंडिंग की हुए मार्किंग की हुए और यह वी वेरियंट है त और यहां आपको रेर वाइपर भी मिल जाता है पीछे बूट गेट पे टोईटा का लोगो जो की काफी अच्छा लग रहा है देखने में वहीं आपको रिवर्स कैमरा इनुवा क्रिष्टा की ब्रैंडिंग और टोटल चार पार्किंग सेंसर पॉइंट किये हुए इसमें और पीछे बंपर में रिफ्लेक्टर दो रिफ्लेक्टर देखने के लिए आपको मिलेंगे तो गाड़ी का साइड प्रोफाइल भी आप चेक आउट कर सकते हैं एक लगजरी और एक कमफर्ट जोन में नंबर वन गाड़ी है तो यह पूरा side profile चेक कर सकते हैं अब वहीं interior की बात करें तो कुछ इस तरह का हमें इसमें black में interior देखने के लिए मिलेगा door opener chrome में मिलेगा यह lock unlock का button black में यह आपका ORBM control unit यह आपका गाड़ी lock unlock करने के लिए और चारो power window लिए इसमें जो चारो power window है आपको auto up down मिलेंगे देख रहे हूंगे आप चारो पे auto लिखा हुआ है यह बना हुआ है तो यह auto up down मिलेंगे यह glass lock unlock करने के लिए वही door access करने के लिए handle थोड़ा यहाँ पे fabric दिया हुआ है टोटल चार speakers देखने के लिए मिलेंगे हमें इसमें water bottle पे speakers के बाद आप पनीचे पैडल लाइट भी देखने के लिए मिलेंगे डॉर्स में और डॉर्स में भी आपको दिखाता हूँ है या नहीं और यहाँ पे twitter place किया हुआ है तो एक बार आप इसका इंटीर चेक आउट कर सकते हैं कुछ-कुछ wooden भी देखने के लिए मिलेगा हमें और semi fabric seats देखने मिलेंगी जो की काफी अच्छा fabric यूज किया गया है टोटा की तरफ से height adjustable seats मिलेंगी आपको इसमें manual height adjustable वहीं seats पे क्रिश्टा की branding adjustable headrest वहीं नीचे आपको एक cup holder देखने के लिए मिलेगा engine start stop का button यहाँ आपका front parking sensor on off करने के लिए यह fuel tank cap खोलने के लिए वहीं आपको आई बॉनट अनलॉक करने के लिए बॉनट कोलने के लिए वहीं एस event पे आपको chrome weeding देखने के लिए मिलेगी steering हमको इसका कुछ wooden भी मिलेगा steering में देखने के लिए और पूरा leather stitch में मिलेगा और tilt up down मिलेगा बट टेलिस्कॉपिक नहीं है टेलिस्कॉपिक भी है sorry tilt up down and telescopic steering wheel मिलेगा हमें इसमें यहाँ आपके info and controls के सारे buttons यह track change करने के लिए यह voice command के लिए mute hold के लिए यह phone card ने उठाने के लिए और इस side आपके सारे cluster control के button मिल जाते है cruise controls के लिए आपको यहाँ पे अलग से buttons दिये हुए है जहां से आप cruise control अपना set reset और control कर सकते है वही right में headlight on off के button यह left में auto headlamp का आप में feature मिल जाता है तो auto लिका हुआ इसमे यह left में आपको wipers के सारे control मिलेंगे कुछ इस तरह से cluster control देखने के लिए मिलेगा speed meter और rpm आपको anaclock मिलेगा बीच में digital mid मिलेगी देखने के लिए कुछ इस तरह से पूरा dex board चेक आउट कर सकते हैं आप इसका cluster control इसका on नहीं करपा मैं actually इसकी battery low है तो वहीं cluster control के बाद कुछ इस तरह से हमें इसमें इस event देखने के लिए मिल जाता है उपर यहां time आ रहा है watch है यह आपका hazard light या parking light का button दूसरा है इस event यहां पर total 6 airbags मिलते हैं हमें इसके अंदर particular variant के अंदर और वहीं info trend control के बात के बात कि तो कुछ इस तरह का info trend देखने के लिए मिलेगा हमें जो की android auto car play आपको मिल जाता है manual ac sorry यहां पर आपको auto ac auto climate control के सारे buttons मिल जाएंगे बीच में थोड़ा मीटर दिया हुआ है यहां पर आप सारी notification देख सकते हैं मीटर की मतलब जो auto climate control की यतनी भी notification होंगी वह सारी आपको यहां पर show होंगी यहां पर auto car button देख रहांगे यहां आपको का rear fence अगरा के लिए जो पीछे दिखाऊंगा उसके लिए अलग से button दिया हुआ है यहां पर यह front defogger के लिए rear defogger के लिए यहां से off के सारे buttons आपको mode यहां पर मिल जाएंगे वही नीचे आपको eco mode और power mode दोनों मिल जाएंगे attraction control का button आपको यहां देखने के लिए मिलेगा गेर console के उपर यहां पका passenger airbags की सारी notification आएंगी यहां पर उससे नीचे आपको 12 volt का socket और एक 2.1 AV का USB port मिल जाएगा है यहां 12 volt का socket कुछ इस तरह की हमें इसमें Toyota की की देखने के लिए मिलती है जिसमें lock on lock का button नीचे Toyota की branding थोड़ा space आपको यहां मिल जाता है यह manual 5 gate transmission के साथ आपको मिलती है manual hand brake कुछ इस तरह का gate console देखने के लिए मिलेगा हमें एक cup holder armrest इसमें हमें काफी spacious मिल जाता है और armrest आपका stridable नहीं है बट काफी अच्छा armrest देखने के लिए मिल जाता है globe box की बात करें तो dual globe box देखने के लिए मिलेगा हमें cold globe box है अपर वाला यह lock है खोली पर है एक नीचे मिल जागा बाकि wooden work आपको पूरे decks board पे देखने के लिए मिलेगा जो की काफी अच्छा look दे रहा है premium को काफी इसकी जो interior है काफी premium बना रहा है आप देख सकते हैं comfort zone के साथ वह important से उपर आए तो हमें कुछ इस तरह का manual IRBM देखने के लिए मिलेगा हमें यहापका reading lights के button जो की yellow reading lights मिलेगी और कुछ इसकी तरह का sun glass holder देखने के लिए मिल जाएगा हमें यहाँ से आप सारी reading lights on कर सकते हैं आगे पीछे की देख रोगा एक बटन से और यहाँ पे आप यहाँ पर आपको ambient lighting मिलेगी फ्रंट पर यहाँ डॉयर वाज़र पर आपको 20 mirror मिल जाएगा उपर light भी है driver side भी और co driver side भी आपको sun visor में 20 mirror with light मिल जाएगी पूरा dex board look को आप देख सकते हैं काफी premium look दे रहा है और एक अच्छे खासे segment की गाड़ी तो premium look तो देखी देखी और वहीं passenger doors की बात करें तो कुछ इस तरह से सेम सिंगनल टॉन में में प्रेसिंजर डॉर मिलेगा door opener chrome में lock on lock का button एक chrome glossy black finish में बीडिंग यहाँ मिल जाएगी आपको थोड़ा fabric यह door access करने के लिए handle यहाँ silver bidding दी हुई है यह आपका auto up-down glass के लिए नीचे water bottle space यहाँ भी आपको panel light मिल जाएगी देखने के लिए passenger door रुपए भी और speaker place किया हुआ कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको passenger seats देखने के लिए मिलेगी और वहीं आपको parcel tray भी मिलेगी driver side भी और co driver side भी जहाँ पर आप अपना laptop बगरा कुछ खान पिने के लिए अच्छे तरह के से carry कर सकते हैं वहीं आपको USB port पीछे मिल जाएगा देखने के लिए mobile charging के लिए थोड़ा space मिल जाएगा और 112 वोल्ट क socket 120 watt का यहां मिल जाएगा आपको जो कि काफी plus point है parcel tray दोनों तरफ मिलेगी उपर जैसे मैंने आपको देखने के लिए passenger door पर जैसे मैंने आपको parcel tray दिखाई जो की काफी useful है वहीं उपर हमें रीडिंग लाइट हमें इस साइट देखने के लिए मिलेगी और एम्बियंट लाइटिंग आपको मिलेगी जो की काफी अच्छी लग रही है और वहीं आपको इस इवेंट इसके रूफ पर मिलेंगे दोनों तरफ दो इस इवेंट क्लाइमेट कंट्रोल्स के पैसिंजर साइट पे भी मतलब जो पैसिंजर रो है वहाँ से आप अपने हिसाफ से अरजेस्ट कर सकते हैं फैन स्पीड वगरा ओटो ऑफ जो भी करना आपको तो आटो क्लाइमेट के आपे भी बटन्स दिये हुए है वहीं थाड रो की बात करे तो थाड रो भी काफी स्पेसियस मिल जाती है हमें यहां आपको थोड़ा स्पेस मिल जाता है तकरीवन टू का फोल्डर और दो एस इवेंट आपको थाड रो के लिए भी मिल जाते हैं और स्पेस भी आप देख सकते हैं कि मैं भी अर्जेस्ट हो रहा हूं 5-10 मिरी आइट और पूरा आप लुक चेक कर सकते हैं गारी का काफी लगजरी फील वाली है तो यहार है लगजरी फील वाली की लगजरी फील क्या देगी लगजरी फील गाडी तो है यह और रूफ में आपको सेकंड रूम में भी डिडि रीडिंग लाइट मिल जाती है अब वह नहीं बात करें तो बूट स्पेस की तो कुछ इस तरह का हमें बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाता है इसमें यहां पर आपकी बूट स्पेस पर लाइट भी दी हुई है इसका नीचे देखने के लिए मिलेगा बाकी अगर आप बूट स्पेस बढ़ाना चाते हैं तो आपको सीट फोल्ड करनी होगी यहां से खीच के इस तरह से सीट फोल्ड कर सकते हैं आप दोनो और काफी स्पेसियस इसे इस तरह से यहां पर hold करके boot space को आप बढ़ा सकते हैं यहां दोनों seats hold हो जाएंगी hook हो जाएंगी और इस तरह से आप boot spaces का कैफी जादा use कर सकते हैं और अगर अब आपको पास passenger जादा हैं तो वहाँ seats नीचे करके आप फिर seat use कर सकते हैं तो बैई यह ता आपका इनोवा क्रिष्टा वी एक्स वेरियंट का फुल वागराउंड एक्स्टिरियर इंटिरियर मैंने दोना आपको दिखाया आप एक बार 36 टोयटा पे विजिट जरूर करें और गाड़ी के बारे में जाने की कैसी गाड़ी है बाकी नेक्स वीडियो में आप से मिलेंगे और प